रोज रोज नए नए मामलों के क्रम में एक मामला प्रकास में आ रहा है आपको बता दें कि उत्तर परदेश के जनपत बांदक के ग्राम पंचायद परसोली का एक बीडियो बाइरल हुआ था जिसमें ग्राम पंचायद परसोली की गोशाला में गोवंश को मरत दिखाया गया था हाला कि जब मीडिया बंदो द्वारा मोगे पर जाकर निरचड किया तब फूस्ताच की गई तो ग्राम परदान से इस बाद से साफ साफ इनकार कर दिया आपको बता दें कि ग्राम परदान प्रतिनिदी आत्मा राम यादब उर्फ रजजन यादब ने इस बात की पूरी जानकारी मीडिया बंदों को बताई और कहा कि गोशाला में कुछ गोवंश बीमार थे जिनका इलाज भी चल रहा था और किसी पत्रकार दोरा बीमार गोवंश की फोटो बीडियो बना कर उसकी मरत होने की खबर फैला दी और बाद में पत्रकार मिलने भी नहीं आया जिस से हम पूरी जानकारी बता सकें आगे प्रधान प्रतिनिदी ने बताये कि हमारी गोशाला में गोवन्ष के लिए हर प्रकार की उजित बेवस्थाएं की गई है और यहां कोई गोवन्ष मृत नहीं है और मृत गोवन्ष की जो ख़बर फेलाई गई थी बाप पूरी तरह से गलत थी बीरो रिपोर्ट आपको नाम क्या है मेरा नाम आत्मा रामपुर्फ रज्जन क्या है आप इसे कहुंच ग्राम पचाएट परशोली प्रधान प्रतिनिदी अच्छा यह आपके गोशाले में क्या विवस्थाएं हैं और क्या बूसी की क्या विवस्था हैं गाय खानी के लिए अर्वाट यह आ तो यहां पड़ा है अच्छे और 500-600 कुंडल डेरा में रखा है कुछ बीरियों वायरल हुए हैं कि उसमें क्या है माम रख कैसा क्या है और उसमें सर्व कई गाहों से आया हम आया है कोई दिकत नहीं है ना दिकत थी आप देखी रहे हैं अच्छा बीमारी चली है तो जो छ से बैठे हैं तो आते हैं फोटो ले लेते हैं जिन्दा को मरी घोसित करते हैं अच्छे और वो पतकार महोड़े मुलाकार भी नहीं किया पैसे के मांग कर रहे तो हमने तो यह फर्जी वीडियों और शियाहत में उन्हें लुटा सीधा कई गाहों में हमाई गाहों को भी न टीन बार सबाते हैं लड़कों को भीजते हैं सतहय आते हैं क्याना में हैं क्या नाम है क्सचा कराम करते हैं場ली है कितने कर्मचारी हैं पांच पांच वो डेली आते हैं इसमें गाव को क्या डाला जाता है सुभी बूसा ना रहे हैं पैरा ना रहे हैं अच्छा पैरा डाल रहे हैं और बूसा भी डालते हैं